Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे FanCode ECS T10 LANDSKRONA की, जो कि मैच होने वाले हैं ऐसे Jönköping versus C side CC के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले जाके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको मिलेगा यहाँ से के सी ए टी ट्वेंटी का वीडियोस, इसके साथ साथ आपको मिल जाएगा यहाँ से शारजा टी टेन के वीडियोस। ये सारे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और उसके बाद क्या करना है, इसके बाद जाके आपको यहाँ से telegram channel ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिलेगी। आईपीएल वगैरह की भी पूरी टीम और अपडेट वहीं पर मिल जाएगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F T C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो वहाँ पर ही आपको ज्वाइन कर लेना है। लेकिन याद रहे यहाँ से बारह सौ सत्तर या अस्सी के आसपास आपको सब्सक्राइबर दिखेंगे, वही चैनल को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल भी बने हुए हैं, तो वहाँ से आपको फ्रॉड भी हो सकता है आपके साथ। इसके लिए बोलता हूँ बारह सौ सत्तर या अस्सी के आसपास जो भी सब्सक्राइबर दिखे वही चैनल को ज्वाइन कर लेना है। बात करें इस मैच की तो ये पहला मैच यहाँ से चार बजकर तीस मिनट को खेला जाएगा, दूसरा मैच यहाँ से छह बजकर तीस मिनट को खेला जाएगा। वेन्यू रहेगा यहाँ से Landskrona cricket club Sweden. Pitch report की बात करें तो न्यूट्रल और बैलेंस पिच रहने वाली है, दोनों को ही इक्वली हेल्प मिल सकती है। एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है आपको। टी टेन है इसलिए यहाँ से एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है, इवन इससे कम भी हो सकता है, क्योंकि थोड़ी सी यहाँ से हेल्प जो है बैट्समैन को ज़्यादा मिल सकती है, लेकिन फिर भी यह टी टेन है, कुछ भी उलट पुलट कभी भी हो सकता है। बात करते हैं ऐसे टीम जे के पी की, तो यहाँ से देखो सबसे पहले बात रही दोनों ही टीम की, तो दोनों ही टीम से यहाँ से जेकेपी के अंदर यहाँ से अट्ठाईस जन की स्क्वाड है, यानी कि अट्ठाईस प्लेयर की स्क्वाड है, और यहाँ से सामने वाली टीम के पास तीस जन की स्क्वाड है। तो अभी इतने सारे प्लेयर्स में से प्लेइंग इलेवन को चुनना बहुत ही मुश्किल कार्य है। तो यहाँ से इसके लिए मैं थोड़ा सा क्षमा चाहूँगा, अगर मैंने यहाँ से प्लेइंग इलेवन अटैच किए हुए, इनमें से अगर कोई प्लेयर नहीं भी खेलता है तो यहाँ से टीम बहुत सारे बदलाव कर सकती है। भाई अट्ठाईस प्लेयर्स है और उनमें से मैंने यहाँ से ग्यारह जन की प्लेइंग इलेवन ऐड की हुई है, तो कोई भी प्लेयर अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है तो यहाँ से इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि वहीं से प्ले नीचे से बेंच से भी कोई भी खेलता हुआ नज़र आ सकता है आपको। तो मेरे गट फीलिंग के अनुसार मैंने यहाँ से प्लेइंग इलेवन की है, जहाँ पर आपको रियाज खान और यहाँ से समीउल्लाह इब्राहिम खिल दोनों ही यहाँ से ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। रियाज खान 200 रन किए हुए तेरह मैच के अंदर, तो एज अ प्लेयर आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं और कभी कभी ओवर्स भी करवा लेते हैं। तेरह मैच के अंदर आठ ओवर्स किए तो यहाँ से एक आधी ओवर्स करवाने के चांसेस हैं इनके पास। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, यहाँ से चार विकेट भी निकाली हुई है, तो एक आधी ओवर्स करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ से ज़्यादा एक्सेप्टेशन है जो यहाँ से आप लोग बैटिंग से रख सकते हो, हर एक मैच के अंदर अच्छा खासा स्कोर करता हुआ नजर आ सकता है। शमीउल्लाह इब्राहिम खेल की बात करें तो चौदह मैच के अंदर एक सौ चौरानवे रन यहाँ से करीबन पंद्रह के एवरेज से रन किए हुए हैं। छः ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई है, रेगुलर बेसिस पर गेंदबाजी करते नहीं है, लेकिन बैटिंग से ऊपर खेलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो एज अ प्लेयर इस हिसाब से आप इनको लेके जाना चाहो तो जा सकते हो। मोहम्मद इस्माइल टीम की कैप्टनशिप करवाते हुए नजर आ सकते हैं। पंद्रह मैच के अंदर बारह के एवरेज से यहाँ से एक सौ बत्तीस रन किए हुए, चार विकेट भी निकाले हुए, साथ में ग्यारह ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है। हर एक मैच के अंदर एक आधी ओवर्स करवाते हुए ये भी बंदा आपको नजर आ सकता है। देखो बहुत सारे ऑप्शन है ऐसे बॉलिंग्स के, तो बहुत सारे प्लेयर्स आपको बॉलिंग करते हुए भी नजर आ सकते हैं। बात करते हैं ऐसे जहीबुल्लाह जदरान की, ये वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है। चौदह मैच के अंदर यहाँ से 203 रन है, करीबन तेईस के एवरेज से, बैटिंग से ऊपर भी प्रमोट हो सकता है। साथ में यहाँ से 20 विकेट निकाले हुए टी टेन में, बहुत ही ताबड़तोड़ यहाँ से बल्लेबाजी के साथ साथ यहाँ से धमाकेदार बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस दे सकता है। राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है, यहाँ से अट्ठाईस ओवर चौदह मैच के अंदर के हर एक मैच के अंदर दो ओवर्स पूरी करवाएगा, डेथ ओवर्स वगैरह में एक आधी गेंदबाजी जरूर करवाएगा। तो मेरी टीम के यहाँ से कैप्टन या वाइस कैप्टन यहाँ से जहीबुल्लाह जदरान रह सकते हैं, क्योंकि इससे अच्छी अच्छी और कोई चॉइस आपको मिलने वाली नहीं है। शहर शिरजादा ने सत्रह मैच के अंदर करीबन चौदह के वजह से एक सौ बाईस रन किए हुए, यहाँ से बारह विकेट निकाले हुए, तीस की एवरेज, तीस ओवर्स की गेंदबाजी की। हर एक मैच के अंदर एक दो ओवर्स करवा सकता है यहाँ से। हाँ, तो एक अच्छी पिक बन सकता है, आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो, उनके ऊपर भरोसा कर सकते हो यहाँ से सफ़र शिरजादा के ऊपर। तनवीर थोड़े से ओके ओके पिक रहेंगे, तेरह मैच के अंदर एक सौ नौ रन है, एक विकेट है, एक ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है। तो अगर कोई अच्छी चॉइस मिले तो ट्राई करेगा यहाँ से। तलहा उमर ओके ओके पिक रहेंगे। बिलाल मुनीर थोड़े से डाउटफुल प्लेयर है, लेकिन इनके ऊपर आप भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे एवरेज अच्छी है यहाँ से पच्चीस में पचास की, लेकिन रन इतने नहीं है यहाँ से। तेरह मैच के अंदर सिर्फ फिफ्टी वन रन है, तो ये भी थोड़े से रिस्की रहेंगे। बाकी भव्य पटेल को अपनी टीम के अंदर जरूर लेके जा सकते हैं। चौदह मैच के अंदर इक्कीस ओवर की गेंदबाजी की हुई, यानी कि हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवाता हुआ नजर आ सकता है आपको, और तेरह ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है, तो हर एक मैच के अंदर एक आधी एक दो विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। ये बंदा यहाँ से एक इंपॉर्टेंट होने वाला है, फैसल अजीम। पाँच मैच के अंदर करीबन अड़तीस के वजह से एक सौ तेरह रन किए हुए, चार विकेट निकाले हुए, सात ओवर्स की गेंदबाजी की है। हर एक मैच के अंदर एक दो ओवर्स करवाता हुआ नजर आ सकता है। ऐसे लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाज है और यहाँ से शुरुआत में अच्छा खासा कुछ कर सकता है। तो फैसल अजीम एक अच्छी पिक बन सकते हैं, इनको लेके जा सकते हो। सोहेल मुसाजाई को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, बैटिंग से नीचे ही आ सकते हैं और यहाँ से इतना कोई खास परफॉर्मेंस भी नहीं रहा अभी तक। बाकी बेंच इनका काफ़ी बड़ा है, ग्यारह प्लेयर्स खेल रहे हैं और यहाँ से लगभग जितने खेल रहे हैं इससे ज़्यादा बेंच पे है, यहाँ से लगभग सोलह या सत्रह प्लेयर्स यहाँ से बेंच में है। तो इनमें से कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। इंपॉर्टेंस कौन बन सकता है, यहाँ से एक ये पिक है नासिर बच्चा, आठ मैच के अंदर करीबन पच्चीस के एवरेज से वन फोर्टी सेवन रन है, साथ में पाँच विकेट है, बारह ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है। इनको ट्राई कर सकते हो, अगर खेलता है तो इनको ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से अमजद सज्जाद ने पाँच मैच के अंदर पाँच ओवर की गेंदबाजी की हुई है, इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी ऑप्शंस सारे ठीक ठाक है, लेकिन कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। ये जो प्लेयर्स की मिसिंग स्टेट्स हैं इनकी भी स्टेट्स पूरे पूर्वा पहुँचाने की कोशिश की जाएगी। बात करते हैं ऐसे टीम एसएसडी की, तो यहाँ से शफात अली सैयद और ऐसे उस्मान खान दोनों के ओपनिंग करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। देखो ये गट फीलिंग के अनुसार इनको ऐड किया हुआ है, ओपनिंग कोई भी कर सकता है, लेकिन मेरे ख्याल से ये दोनों ही ओपनिंग करनी चाहिए। ऐसे शफात अली सैयद के करीबन पैंतीस के एवरेज से पाँच सौ इक्कीस रन है अट्ठाईस मैच के अंदर, तेरह विकेट की तेरह विकेट निकाले हुए। तो एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट के साथ यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाले हैं ऐसे Shafat Ali Syed. Left arm medium fast गेंदबाजी यहाँ से मिडल ओवर्स वगैरह में एक दो ओवर्स कर सकता है, साथ में एक दो ओवर्स हर एक मैच के अंदर कर सकता है। तो उस्मान खान के स्टेट्स मिले हुए जहाँ पर एक मैच के अंदर अट्ठाईस रन किए हुए, टी ट्वेंटी खेले हुए जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला, एक ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई है। तो इनके ऊपर थोड़ा सा भरोसा कर सकते हो क्योंकि थोड़े से डाउटफुल प्लेयर है, लेकिन अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो इनके ऊपर भी आप ट्राई कर सकते हो। I think ये शायद अच्छा स्कोर बनाना चाहिए यहाँ से उस्मान खान। बाकी उमेर चौधरी ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। यहाँ से हरिन हरिंदर कोरान कोरंगा की बात करें तो ये भी ओके ओके पिक रहेंगे, लेकिन आपको बता दूं कोरंगा का सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा है यहाँ से, I think शायद अस्सी परसेंटेज के आसपास सिलेक्शन है। तो सेफ जाना चाहो तो कोरंगा को ट्राई कर सकते हो। बाकी आ, Mahesh Navale okay okay pick रहेंगे, छः मैच के अंदर तीन विकेट है, तिरपन रन है यहाँ से, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है। अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो ट्राई करेगा, क्योंकि है ये बेसिकली इंडियन प्लेयर है और यहाँ से I think शायद पहली बार खेलेंगे टी टेन वगैरह। बाकी अनुराग पनोली की बात करें तो तीन मैच के अंदर तीन विकेट है, फोर्टी सेवन रन है। इसके ऊपर आप रिस्क ले सकते हो, ज़्यादातर जनता की शायद इनके ऊपर नज़र भी नहीं होगी। I think शायद हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा सकता है। तीन मैच के अंदर भी वैसे भी टी ट्वेंटी के अंदर सात ओवर्स की हुई है, तो हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवाता हुआ नजर आ सकता है आपको। अमित जैन को ट्राई कर सकते हो, चार मैच के अंदर चार विकेट है, छः ओवर्स की गेंदबाजी, हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवाएगा। यहाँ से राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है और यहाँ से मिडल ओवर्स वगैरह में भी और यहाँ से शुरुआत में भी आपको विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। मनोज जेडवेस्ट की बात करें तो स्वीडन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेले हुए, सात मैच के अंदर तीन विकेट निकाले हुए, अट्ठारह रन किए हुए, राइट आर्म स्लो गेंदबाज, स्पिन गेंदबाज ऐसे राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। बैटिंग से कुछ ज़्यादा एक्सेप्टेशन मत रखिएगा, लेकिन इनको मैंने इसलिए टीम के अंदर ऐड किया हुआ क्योंकि यार इंटरनेशनल प्लेयर है, अपनी टीम के लिए खेल चुका है ऐसे स्वीडन में, तो यहाँ से एक अनुभव इनके लिए बन सकता है, इसके लिए मैंने यहाँ से इनको ऐड किया हुआ है, तो आप इनको लेके भी जा सकते हो।
वारगे से अब्राहम ने दो मैच के अंदर चार विकेट निकाले हुए, तीन पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो ये एक अच्छी पिक बनते हैं, इनको ट्राई करना है। बाकी ये दोनों प्लेयर्स जो है इन दोनों में से किसी एक को लेके जाना है, या फिर दोनों दो अगर यहाँ से ऐड ऐड हो सकते हैं तो दोनों को लेके जाना है। यहाँ से हुसैन आशिक ने छः मैच के अंदर सात विकेट निकाले हुए, प्रवीण कुमार ने यहाँ से पाँच मैच के अंदर चार विकेट निकाले हुए, लेकिन दोनों ने ही पूरी ओवर्स की है, तो हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा सकते हैं। दोनों ही यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, तो चांस हो सकता है इनको खेलने का। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, इनके खेलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अरफान आरिफ लास्ट सीजन में भी इस टीम के लिए खेल चुके हैं, तो यहाँ से अरफान आरिफ को खेलने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं, ये खेलते हुए नज़र आ सकते हैं। बाकी और प्लेयर्स की बात करें तो और सारे ठीक ठाक प्लेयर्स हैं। यहाँ से एक यासिर मलिक अच्छी चॉइस बन सकता है, यासिर मलिक खेलता हुआ नज़र आ सकता है आपको, तो इनको ज़रूर ट्राई करना है, या अपनी टीम के अंदर स्मॉल लीग की टीम के अंदर इनको ज़रूर लेके जा रहा है। यहाँ से एक ये बॉलर्स है जो कि दो ओवर्स के टेस्ट टेस्ट जैसी जो मैच आती है ना डोमेस्टिक लेवल की, उस लेवल की मैच खेल के आ रहे हैं। ऐसे मुस्तफ़ा हकीम ने जहाँ पर एक ही मैच के अंदर यहाँ से दस विकेट निकाले हुए हैं, ये एक अच्छी पिक बन सकता है, अगर खेलता है तो इनको ज़रूर अपनी टीम के अंदर ट्राई करना है। यहाँ से जयचंद्रन ने यहाँ से ग्यारह मैच के अंदर आठ विकेट निकाले हुए हैं। यहाँ से आदित्य अरोना ने चार मैच के अंदर पाँच विकेट निकाले हुए हैं। यहाँ से अनिल गडारिया ने एक मैच के अंदर दो विकेट निकाले। ये जो सारे प्लेयर्स अगर खेलेंगे तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं हम ही हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करते तो ऐसे आर खान और ऐसे एम जेड वेस्ट को मैंने पिक किया हुआ है। एम जेड वेस्ट को इसके लिए लिया है क्योंकि यार इंटरनेशनल प्लेयर है, कभी भी अच्छा कर सकता है, इनके ऊपर एक भरोसा जताया है। बैटिंग सेक्शन थे ऐसे सैयद एस अली सैयद, यहाँ से एस इब्राहिम खिल और यहाँ से वी अब्राहम को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी ऑप्शंस तो इतने सारे कुछ है नहीं, तो अपने अकॉर्डिंग कुछ चेंज करना चाहो तो एक बार वीडियो ज़रूर देख लेना। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो हम लोग यहाँ से एफ अजीम के साथ जा रहे हैं, ए जैन के साथ जा रहे हैं और पी पी कुमार के साथ जा रहे हैं। अभी तीनों का सिलेक्शन देख सकते हो, यहाँ से दो परसेंटेज एस एफ अभी अजीम का सिलेक्शन, ये जैन का यहाँ से दो परसेंटेज सिलेक्शन है, यहाँ से पी कुमार का यहाँ से पाँच परसेंटेज सिलेक्शन है। तो इनको अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो, बहुत रिस्की प्लेयर है लेकिन परफॉर्मेंस इनका इनका अच्छा रह सकता है, इसके लिए मैंने इनको पिक किया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन से ऐसे जैद जदरान वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ऐसे बी पटेल और यहाँ से एच आशिक मेरी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी टीम कुछ इस तरह से बन सकती है, मैं कुछ चेंजेस करना चाहूँगा। ऐसे जदरान कैप्टन रहेंगे हमारे और ऐसे S Ali Syed vice captain रहेंगे, तो टीम कुछ इस तरह से बन सकती है। जदरान को कैप्टन किया हुआ है, वाइस कैप्टन ऐसे जद एस अली सैयद को किया हुआ है। आप चाहे तो इनको रोटेट भी कर सकते हो, इनको कैप्टन करके इनको वाइस कैप्टन कर सकते हो, लेकिन याद रहे ये मेरी डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइन आपके बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके आप सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो।
बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।